हां जी बेटा हुन स्टार्ट कर दें exercise 8.4 the third sum third the first part as a decol equation है statement sin square 63 degree plus sin square 27 degree upon cos square 17 degree plus cos square 73 degree right बेटा असी हुने exercise स्टार्ट करने तो पहले कुछ formulas किते हैं बट उस formulas देविच की सिगा कि sin square theta plus cos square theta equal to 1c कले साइन साइनल कोई property नहीं सेगी so that means अगर ये theta सेम हुन्दा दुनना देविच एक्च साइन एक्च कॉस हुन्दा तसी ये नूँ एक चीज आपा ने नोटिस किते हैं जड़ी 8.3 एक साइज आपा कार चुके हैं बेटा देखो 63 तो 27 कुछ है combination 63 तो 27 तो टोटल किया गया 90 है ना ति उधे 8.3 दे विच आपा कुछ प्रोपर्टी करके गया सिए that इस रिमे साइन 90 माइनस थिटा इस इक्वल स्टू कॉस थिटा राइट तो एदे ते यसी ओ प्रोपर्टी अप्लाई कार सक देयां देखो जरा साइन स्केट 63 आज़िट देन इदे ते अपा अपलाई कार देनने या 27 तो लिख सक देया 90 माइनस 63 कोई प्रोप्लम थे नी 90 जो 63 माइनस करांगे ते किया आजोगा 27 एसे ते रही नीचे या देखो 17 ते 73 दुन नदा टोटल करांगे ते किया होगा 90 है ना तो इदे च्व साइन सकेट 63 डिगरी फलस साइन 90 माइनस धिटत लिख सक देया तो इद जगत आपके लिख सकदेया 1, इनीच वल जगते भी 1, 1 उबर 1 की आगया चाड़ा, 1 की आगया answer नाल प्रॉपर्टीज रूर मेंचन कर देने हैं, बिकर साइन्स के थिटा प्लस कॉस के थिटा इस एकोल टू 1 तक जी examiner नूँ पता होँए के थो नूँ प्रॉपर्टीज आन दियाने, next कर देना इदा second part, second part है sin 25 degree, cot 65 degree, प्लस की आगया अपने कोल, cos 25 degree into sin 65 degree, right बेटा होन एदे बिच भी देखो, अगर असी 90 दा जड़ा combination हो बनाइए, 65 ते 25 नूँ प्लस करांगे देखिया होगा 90 एसे इतना है, एद तर 65 ते 25 नूँ प्लस करांगे किया होगा 90, हैना बट एक sin एक cause है, so that means आनो जुरूरत हा, एस cause नूँ की बना लिए sin, ताकी sin square बन जवे ते एस sin नूँ की बना लिए cause, ताकी cause square बन जवे same हो ही property अप्लाई कार देया है, sign 25 एजट, then cause नूँ असी की लिख सक देया, 90 minus 25 65 ही आओगा, then यदर cause नूँ चेंज करांगे, के नूँ चेंज करांगे, sin नू, sin वसी लिख सक देया, 90 minus 25 65 ही आओगा, right na, so एक ही आगया, sin 25 degree, then cause 90 minus theta, that is sin theta plus cause 25, then sin 90 minus theta, that is cause theta, sin 25 into sin 25, that is sin square cause 25, that cause 25, that is cause square, एक ही बन गया, sin के theta plus cause के theta so एजर रिजल्ट की हुंदा, one एही property देच तुसे लिख से लिख देनी है, okay so एसी सादा third sum